जी आएनू प्यारे विद्यार्थियो एट्ट क्लास दी साइंस दी बुक दा चेप्टर नंबर सेवन कंजर्वेशन ओफ प्लांट्स एंड एनिमल्स एदे नोट्स और कीवर्ड्स असी पहले वीडियो विच कर चुके हां आओ हुन इस वीडियो पिच असी वदी एक्सराईज़ करिए एक्सराईज दे बच्चोटों सवालल सिर्ट इखेंका फी लम्बे जवाब ने so that is why I am not doing this in one video I will be doing this in two videos so this video which we are going to do only exercises 1, 2 and 3 है तिन question इस exercises जे करांगे ते अगले video भी चसी अगले question जड़े अगे ने वो करांगे ठीक है बच्चे so अपनी notebook लेलो, pen लेलो ते जड़ियां गला, दसीयां जानगी है ता नो उन्हों नाल दे नाल तुसी note कर दे जाना है ठीक है बच्चे ओ, so आओ शुरू करिए ते शुरू करूं तो पहले एक बर में तुन फिर चेते करा दुआ let me remind you कि इसी channel दे उत्ते you can access two playlists 8th math notes and दूसरी अगी है 8th math just 8th math 8th math notes which today 8th class the math है, वोदे important chapters जड़े main बड़े chapters ने, जड़े कोई concepts है ने, वोदे नोट सम्झाय है सारे principles, concepts 8th math which सारी book the exercises है है, सारे chapters दी solve करके समझा के पाई होई है you can also access one more playlist math tricks ठीक है, वोदे विच math दे, multiplication, दे, squares दे, दे, short cuts जड़े ने, वोदे पाई होई है so you can take benefit of that also okay question number one fill in the blanks खाली सान पर हो, ठेक है यह बड़ा simple, straightforward है अगर असी notes पढ़े ने दे, असी राम दे ना ने दे जवाब दे सकते है a place where animals are protected in their natural habitat is called wild life sanctuary जिस कुदर्ती इलाके विच जानवरादा उन्होंनों बचा के रखे आ जानता है उन्हों wildlife sanctuary के आजनता है species, नसला found only in a particular area is known as endemic species जड़े कोई खास जानवर, पंची किडे मकोडे, किसी खास इलाके विच ही मिल दे होन, होर इलाके विच ना पाई जानते होन, उन्होंनों के आजनता है endemic species, ठीक है migratory birds, जड़े हिजरत करके अंदे ने, एक हिलाके चरिंदे ने फिर समाव बदल दा, मौसम बदल दा, मौसम करके दे गो टू वेरी फार अवे प्लेसे ओ वर्ट्स नो के आजनता है, migratory birds and they fly to फार अवे प्लेसे दूर के होन जान देने, because of climatic changes, climatic मौसम दी बदलाव करके यहां बहुत जारा ठंड हो जन दी जिल्ले ठंड वीच हो थे रैना, breeding करनी, अंडे देने, संबने, ओखे हो जन देने, then they come to temperature, then they come to areas where cold is less severe जिदा उन, Siberia तो बड़े सारे जानवर इंडिया आंदेने, ते जदो ठंड खतम हो जन दी है उत्थे भी ठंड कर जन दी है, then they go back to their original habitats. So, the birds migrate because of climatic changes, ठीक है बच्चो, मौसम देविच आईया जडिया तब दिलिया ने, changes ने, वो दे करके they go to far away places. So, आओगे चलिया हो, question number two, question number two है बच्चो, it is in different parts, so मैं एक part by part by कर रहे हैं, ठीक है, so differentiate between the following, दो-दो उनने दिते हैं ने, phrases, ते उदे विचे difference दसो, ठीक है, so part एदा straight away यसी कर दिया है, wildlife, sanctuary and biosphere reserves, की फरक है गाया, so बड़ा simple है, तुसी notes पड़े हैं, so notes देखरती यसी सारे, जो आप तियार कीते हैं, आँ दिखिए, wildlife sanctuary is a reserve forest, providing protection and suitable living conditions to wild animals, उननों protection मैंने उननों रख्या कीती जन दी है, ते suitable living conditions मैंने, उनना दे favor विच, ताकि उननों shelter, खाना, पीना, हर चीज, ज़ी सूलते, उस टाइब दी, naturally मिल जावे, उननों अदे विच कोई अर्चन ना हवे, ठीक है, wild biosphere, biosphere भी ना लगाल कर दी है, is a large area, wild sanctuary, छोटा होंदा है, biosphere reserve is a larger area, large area meant for conservation of biodiversity, ठीक है, सारी biodiversity, plants भी आगे, कीडे मकॉडे भी आगे, पंची भी आगे, microorganisms भी आगे, सब कुछ, and also traditional tribal life of that area, अगर उस इलाक्य बच कोई tribes, कोई कभीले रिन देने, ते उना दी कोई रवायती, जीन दी, शेली अगी है, traditional lifestyle लगा है, ते उन्हों भी preserve करन वास्ते जो बनाया जाना है, उन्हों क्या जाना है, biosphere reserve, ठीक है, फिर अगली का ले, a biosphere reserve may also contain other protected areas in it, बाइव सफियर रिजर्व इनना वड़ होंदा है, की a wildlife sanctuary may be a part of biosphere reserve, बाइव सफियर रिजर्व दे विच, कुछ पॉकेट्स हो सकती है, जन्हों वासी wildlife sanctuary का सकती है, ठीक है, so wildlife sanctuary could be a part of a biosphere reserve, wildlife sanctuary is smaller in area, biosphere reserve is larger in area, and biosphere reserve also targets to preserve the tribal life of that area, ठीक है, अगर एग्जमपल ले लिए, great nicobar biosphere reserve, great nicobar biosphere reserve, and lockchau wildlife sanctuary, is an example of each of them, अग्जमपल लेने, so किताब लिखे लिखे लेने, तो उसे एग्जमपल भी याद कर लो, मलकी, great nicobar biosphere reserve रिजर्व एगा है, लोक्चाव wildlife sanctuary, a wildlife sanctuary दा example है, so अगर चलिए, question number two, part B, differentiate between the following, zoo and wildlife sanctuary, उन्दे को in a zoo, जिन्दों चिडिया करके देने हैं, animals are kept under man-made, or artificial setting, एग्ज सारी चीज़ बनावटी हुंदी है, वेच सडकां भी बनी हुंदी हैं, फुटवाद भी बनी हुंदी हैं, टूटियां, पाइपलाइन ना, office भी हुंदी हैं, building भी हुंदी हैं, पिंजरे बनाई हुंदी हैं, बनी सारा artificial है, हो सकता है, जू है गया, वो किसी शेर दे विची बने हुए, ठीक है न, वो जंगल विच नहीं हुंदा, वो शेर दे विची हुंदा है, वो दे आसपस काहर भी हुंदे ने, फैक्टरियं भी हुंदी हैं, लोग भी रिंदे ने, वो इन जू, अनिमल्स अर केप्ट अंटर man-made और artificial setting, for public exhibition, public मेने, लोग आके देख सकते हैं, public exhibition वास्ते, मल्गियों, जानवर पिंजरे चुंदे ने, ते बार, पिंजरे दे बार, tracks बढ़े हुंदे ने, रस्ते बढ़े हुंदे ने, सड़कां बढ़ी हुंदे, लोग की खड़े हो के देख देने, and recreation, recreation क्यों दे बच्चों, entertainment, मुनरंजन, school दे टूर जान देने, बंदे जान देने, जानवर देखन, सब मुनरंजन ली जान देने, जू दा परपस बच्चों देने, it is for public exhibition, it is for recreation, and in a zoo, the animals are kept under artificial conditions, उना दा खाना पीना सारा जड़ा है, उस सरकार अलों जड़ा है, वो और्गनेस कीता जनता है, ठीके, the animals do not necessarily belong to endemic species, जड़ा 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 जड wildlife sanctuary is like forest and provides the natural habitat यह दखो अगया artificial setting, artificial habitat wildlife sanctuary अगया natural habitat for the wildlife जंगल दी जड़ी जिंदगी यह जानवरा दी वो जिद्दा कुद्रत ने बनाई यह उद्दा ही वो हुन थी wildlife sanctuary wildlife sanctuary is a protected area मलकि इद्दा नहीं है फी जिद्दा जो मरजिया जिद्दा मरजी चल जाए यह ते कोई ना कोई कंट्रोल हुनता है यह दे वास्ते डेजिगनेटिट ओफिसर्स फॉरेस्ट ओफिसर्स भी हुन्देने ठीक है कोई देपार्टमेंट भी बनी हुन्दी है तो इस अ प्रोटेक्टिड एरिया इस प्रोटेक्टिड बाई लौ इन विच सूटेबल कंडिशन्स आर प्रोवाइडिड कुछ खास कम भी किते है जंदेने और शर्टेन एक्टिविटीज अर प्रोविटेड ति हो सग दे उस विच कुछ अक्टिविटीज प्रोविटेड होन्मल की इट में नौट बी ओपन तो पबलिक यू कैनोट ग्रेज यू लाइफ स्टॉक यू कैनोट कट ट्रीज यू कैनोट हंट फॉर अनिमल्स सो इस तरह दी कुछ अक्टिविटीज नूँ प्रोहिबिट भी कीता होया होन्दा है ठीके आओगे चलिए ओके कुछ नूमबर टू पार्ट सी डिफरेंशियेट बिट्विटी फॉलविंग इंडेंजर्ट स्पीशिज और एक सिंपल इंगलिश दी डेफिनेशन ही है और कुछ नहीं पर चलो साड़ा कॉंसेट क्लीर रजाएगा So species whose numbers are falling जना दी गिंती कटी जा रही है ओ नसला ओ जना दे नंबर ने जना दे मेंबर ओ गिंती कट रही है to a level इस पदर तक that they might face extinction, extinction on the elimination, खातमा, खुरा खोज खतम हो जाना are known as the endangered species मलगी ओ जना दी गिंती इननी कट रही है ते ओ देखके लगदा ग्राफ जे इद्दा ही कट दी रही ते आन अले कुछ दहाकियां विच, decades विच या कुछ सो साला विच इना दी गिंती खतम हो जाएगी ठीक है, so members of endangered species are in existence, वो होंदे ते ने, but their number is very small पर उना दी गिंती वो थोड़ी होंदी है, and is probably falling further, ते ऐवी हो सकता है कि उना दी गिंती हो और भी डिग रही होगे, एक ते पहले नहीं काटे, ते डिगी भी जा रही है, so एना नू क्या जन्दा है, endangered species, मलगी in danger, under the grip of danger, खत यक्ति खतरे दी कागार ते खड़ेने, कि डिग खत्रे दी कागार ते, खतव होन दी, इस तरती तो मित जान्दी कागार ते खड़ेने, वो जानवर उनानू क्या जन्दा है, endangered species, यज़ए ज़ने खत्रा, ते इंडेंजर रहने है, खत्रे विच पाणा, ते endangered मैन खत्रे व असी उना दे जड़े नैचुरल ड्रैन दे जड़े habitat सिगे उन्हों डिस्ट्रॉइ कर दिता हुए तो यह उना दी जड़ी food chain सिगी उन्हों असी डिस्ट्रॉइ खतम कर दे disrupt कर दिता हुए so they are not able to survive so कोई कारण हो सकते ने ठीके फिर अगला आ गया species whose numbers are no longer in existence no longer उन्हों है ही नी ठीके are called extinct extinct मैंने aloop हो चुके extinct दे जड़ा पंजाब जी शबते aloop, aloop हो गए पहला सिगे उन अद्रिष्ट, उन नजर नहीं आंदे खतम हो गए उन्हों क्या जंद है extinct species ओ जानवर, ओ चिडियां, ओ पंच्छी उन्हों क्या जंद है extinct species ये दा उन्हों लोगिए they existed in the past वो पूत काल विज़ते सिगे असी किने न सानु चिडियां नजर नहीं आंदे असी छोटे उन्हों जानवर देख दे सिगे उन्हों सानु जानवर नजर नहीं आगे butter no more पर हुन नहीं आगे ठीके एरे पिछे भी मुनुख दा लालच मुनुख दी तृष्णा वोई जिम्मेवार है गिए क्योंकि असी उन्हों आदे जड़े कुदर्ती कारसी के उन्हों तबा कीता पेडा नू बड़ेया हवा गंदी कीती पानी गंदा कीता उन्हों दी food chain disturb कीती अपने लालच वास्ति उन्हों दे शिकार कीता हना ते तांकि उन्हों दे जड़े body parts है गेने चाहे उदांद ने चाहे सिंग ने चाहे उचमडी उदे स्मगलिंग कीती अपने लालच करके सो बच्चे उदान पता है कि सब तो खतरनाग जानवर इस तरकती थे कौन है गया सब तो खतरनाग जानवर ना थे बिच्चू है गया ना साप पैगया सब तो खतरनाग जानवर बंदा है बंदा क्योंकि बंदा एक दूजरे खिलाफ साजिश कर दा है क्याम्यात्यान यू पत्षे रखिन घठ कमने abm u तो इसाि नियुक कर देंगे पड़ियां किदश करें वाद एक कोई त्रीक है कि अपना सहह्य पार्ट करिय कि मृध भेकाटिriend worth जड़े अंदर साथे जानवर बैठे हुए ने माडी बिरतियां बैठियां उन्हों ठल पैजन दी है सो फ्लोरा याद रखना फ्लावर देना जुड़ दा है फ्लोरा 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 मिंस फ्लावर ठीक है means all the plant life belonging to a particular area किसी भी खास इलाके विच जिननी भी बनस्पती है चायो जड़ियां बूटियां ने चायो बुशिज ने चाड़ियां ने चायो रूख ने चायो अपने कोई होर जंगली पौदे ने चायो फ्लोर ने उँ सारे अनुं क्लेक्टिवली क्या जंद है फ्लोरा ठीक है ते इसी तरह फोना फोना means all the animal life belonging to a particular area माइक्रो और्गनिजम, और्गन वाले, उडन वाले, तुरन वाले, सारे किसम दे जानवरानू collectively एक खास इलाक्ये दे जानवरानू क्या जंदा है? फोना. उने एक्जम्पल तो समझ आजेगा देखो. फोर एक्जम्पल, टीक, मेंगो, जमून, एट्सेटरा, और दी फ्लोरा, और चीतल, लेपड, वाइल डॉग, वुल्फ, एट्सेटरा, और दी फोना, और पच्मडी बायो सिफिर रिजर्व. अर थाथ, पच्मडी बायो सिफिर रिजर्व विच एवले बूटे पाए जान पच्मडी बायो सिफिर रिजर्व, ठीक है बच्च्यों, स्वाधे बड़ा सिंपल सिगा, यह नों तुसी कंठ कर लेना है, ओके, हुन आगया बच्च्यों, question number 3, ठीक है, discuss the effects of deforestation, deforestation बच्च्यों की उन्दा है, deforestation बच्च्यों मतलब है, जंगला दा उजाडा, जंगल दा खातमा, पहले जंगल सी, रुख वर्ड वर्ड के वर्ड के वर्ड वर्ड के ओ जगा पद्री कर दिती गई, ते उन्हों क्या जान दा है, deforestation, deforestation, जंगल दी तबाही दे असरां, असर ये न ते की की उन्दे जानवरां थे, बातावरन थे, पिंडां थे, सिटी शेरां थे, अर्थ पूरी तर्ती थे, अगली पीडी थे, जंगल कटंदा की असर होएगा, एदे बारे डिसकस करो, सो बचे बड़ा ताइम है नू, I've divided this exercises video into sections, because देखो है, एचे पार्स ने, ते सारे टेक्स्ट वाले ह पारे ने, डिसकस करना है दे बारे, ठीक है, तो टाइम लगना सीगा, ते वीडियो बहुत लंबा वाजना सी, इस करके मैं कीता है, तो आओ, वन बै वन एतने लिखिए, मली यसी ब्रीफिली भी लिखना है, ते सारी गलना भी कवर करनी है, ठीक है, आओ, देखी, पार्ट रहन बसेरा, ऐल एनिमर, सारे जांवर, वैदर हर्वीवर्स, चाहिओ, पौदे, जड़ी बूटिया का अफूस खान वाले होन, उनके हर्वीवर्स, और कार्णी वोर्स, या मास खान वाले होन, बाज हो गया, शेर हो गया, चीता हो गया, पेडिया हो गया, ultimately, मली ओड़क, अंतनु, depend on plants for food, सारे पौधियां ते ही depend कर देने, उन बच्चे वो देखो, अगर शेर ने हिरन खाना है, ते हिरन ने की खाना है, हिरन ने काफूस खानी है, जेले जंगल खतम हो जणगे ते हिरन खतम हो जाएगा, क्योंकि उन खान नो कुछ नहीं मिलेगा, जे हिरन खतम हो पर कर देने, ठीक है, फिर के ने, organisms feeding on plants are often eaten by other organisms, जेड़े जानवर पौदे खान देने, वो जानवरा नो दुझे जानवर खान देने, इस फॉर्म सा फूर्ड चेन, एदे ना लेके खाने दी लड़ी बन दी है, ठीक है, मैनी सच फूर्ड चेन्स एग्जिस्ट इजिस्ट कोई जानवर खानदा है, कोई जानवर कोई बुटे खानदा है, कोई जानवर कोई बुटे खानदा है, so they are all interlinked, ठीक है, so, and they are all interlinked, सारी फूर्ड चेन्स together, they form a food web, ये कि जाडा जा बन जानता है, ठीक है, every part of a forest is dependent on the other parts, जंगल दा हर एक बरीक तो बरीक, छोटे तो छो कोटा हिस्सा भी जंगल दे वाकी हिस्स्य नों पर वावित कर दा है उते निर पर उन दा है ठीक है तेके ने रिमूबल ओफ वन कंपोनेंट ते ओधा जंगल दा इक हिस्सा जेड़े की रुखने ओना नू वड़ दिये जंगल दा जंगल बड़ा कुछ आगा है मिटी एगी जानवर एगे ने बड़ा कुछ है असी देगे इसी सर्फ पेड़ी कटे ने होड़ कुछ दे कीता नहीं परके ने रिमूबल ओफ वन कंपोनेंट ओधा एक पुर्जा जंगल दा जो की पेड़ सी उन्हों असी हटाता विल अफेक्ट दी अधर कंपोनेंट्स जंगल दे ब जड़ा उनी असी स्टार्टिंग चपड़े है पि इंडेंजर स्पीसिस के डेने पि उनना दी गिंती इनी कट जाए इनी कट जाए ते जेदनी कट दी रही ते आनले समच दे में बिकम एक्स्टिंग्ट स्पीसिस जनवरा नसला जडियां ने खतम हों दे किनारे पुंजान दिया है many species of animals they come in the category of endangered species wild animals देखते deforestation दा जड़ा असर है अगे चलिए Part B Effect of deforestation on environment वातावरण उन्दे खोईदा किदा जवाब शुरू करने है the forests are like lungs and water purifying systems in nature जड़े साड़े जंगल ने ना बच्चेओ संजो तर्थी दे फेवडे ने ते पानी शुद करन दा एक बड़ा वड़ा system ने कुदरत दा trees maintain the balance of carbon dioxide and oxygen in the atmosphere साड़े वातावरण जड़े ने दो गैसा ने वड़ी है हमनी होर भी ने पर असी इतने सिर्फ दो गैसा निकल कर रहे हैं असी सा लेने हैं ते oxygen वरता दे हैं सा छड़ दे हैं ते उच्चेओ carbon dioxide बार निकल दी है ठीक है thermal plants भी carbon dioxide प्रोड्यूस कर देने जड़ा सी तेल diesel oil पेट्रोल साड़ दे होने च्चेओ भी carbon dioxide gas निकल दी है ठीक है उन बच्चेओं की जड़े पेड़ ने carbon dioxide नो consume कर देने खपत कर देने because they make their food with the help of carbon dioxide and sunlight ते oxygen चड़ देने जो oxygen साननों मिल दी है यह ता मलदा बच्चेओं की यह पेड़ साड़ी जिंद जानने ऐसाड़ी जड़ी बार गंदी gas carbon dioxide नों लेलें देने ते suddenly oxygen देने जे तो असी जीवन प्राप्त कर देने ते असी अपनी जिंदगी नहीं बड़ी जा रहे है देखलो किने मूर है गया असी जान अपने जड़े इंसान है गया सो trees maintain the balance of carbon dioxide and oxygen in the atmosphere they also maintain the water cycle water cycle के दा मिंटेन कर देने बच्चेओं they take water from the soil through the roots जड़ां तो जड़ां दे रही तर्थी जो पानी बार लेंदेने फिर transpiration रही पतियां विचो सारा पानी वाश्पी करनों के वाटर वेपर बनके हवा भी जानदा है यह वाटर वेपर वाचो फिर की बंदा है बदल बन देने बदल बनके फिर नी बंदा है ते जड़े पेड़ ने वो रेनफॉल दे विच भी साड़ी साहिता कर देने दस डी फोरेस्टेशन फिकी हुंदा है इंक्रीजी दी कंसेंट्रेशन ऑफ कार्बन डायोकसाईड जैसी पेड़ कर दे हैं ते कार्बन डायोकसाईड दी मात्रा हवा विच वाट जान दी है क्यों जड़ा एवरेस्टेंपरेचर तर्तीदा उबद रहा है ठीक है डी फोरेस्टेशन आलसो डिस्टर्ब्स दी वाटर साइकल जड़ा पानी दे चक्कर बने आ है मी पे आ वाश्पी करन वाया फिर बद्दल बने फे मी पे आ इन्नों कहेंने वाटर साइकल विच इसी करके ब बद्दल आन्गे ने छट्रा तर्पाय के मी खतम हो जानता है संदर ग्राउंड लेवल पानी दा जड़ा वाटर लेवल इन ग्राउंड वाटर लेवल थले जाई जार रहा है वाटर टेबल नामे जार रहा है क्योंकि इसी पूर्सी विलिजिस रूरल एरिया पैंडू इल यह पेड़ बड़न्दा की असर पह रहा है और दिखिए उन villages depend on farming, farming मैंने खेती for their livelihood, अपनी जीवी का ली अपने अवनों जीन्दे रखन लई जड़े पिंड़ने, वो केते depend करते बच्चों जाए अदर पिंड़ना मुझ खेती हुन दी है, ठीक है फिकेंदे deforestation जड़ा जंगला नों कटना है reduces the soil fertility and changes soil properties ऐस soil दी properties नों भी चेंज कर दिन्दा है ते soil दी उपजाओ पन, fertility fertility मैंने उपजाओ शक्ती जड़ी ये मिट्टी दी उन्हों कटा दिन्दा है क्योंकि जड़े पत्ते आने थले डिगना सेगा वो पत्ते आने मिट्टे चे कुल के हुमस बनाना सेगा, उन्हों nutrition देना सेगा उन्हों पत्ते नी डिग दे ते तर्ती दी जड़ी soil fertility है वो कटनी शुरू हो गई ठीक है, this hurts agricultural practices एदे नल की वाया, जो खेती बड़ी जड़ियां जड़ियां गती वीदियां ने उना ते बड़ा मडासर पे है deforestation is also cause of soil erosion अर्थात तर्ती दी उपर ली जड़ी मिट्टी परताईगी जड़ी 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 ज़ा हुए वो ता खुरना जो तो पेड़नी उन्दे, मैदान पडरा हो जड़ा है फिर मिट्टी जड़ी है, जो तो मीट़् दे है वे पाणी ऊपर ली परताईगी जमदा के बने करेंगे है ते पेड जड़े आगे ने, उकी करते जले नहरी है, नहरी दे असर नो भी फिक्का पादें देने, जलो पेड बहुत सारे होन, हवा आएगी, तो सिद्धी तरह मिटी ते टैक नहीं कर पाएगी, जले बहुत सारे पेड होनके जले मी डिगेगा, ते पानी ती बुंदा बड आगे तो टिली होके, पानी वहां के लाजान दा है, ते हवा भी वहां के लाजान दा दी है, ठीक है, उड़ा के लाजान दी है, es लीड सू डेजर्टिफिकेशन जिले उपर ली पर तो उड़ दी जांदी है ते थल्लियों दी की आ जांदा है रेता ते पथ्रीली जमीन बार आ जांदी है डेजर्टिफिकेशन फेर रेगी स्थांच बदल जांदा है बड़ा सारा इलाका असी पढ़ देया कि पंजाब मोटर चलाना है यहां पानी टांकी भठी हो पाणी दाबर उठिग दे रहते हैं तो और फिल्ली में देख़ेशन ओर की तूटी आदेन्स टोल में टुट्टло कि हूँल पानी दा जड़ा लेवल है ग्राउंड लेवल है कटी जा रहे है तो वी शुट भी वेरी वेरी कियरफूल अबॉट दीस थिंग्स सानु जाद सी मोटर चलाईए ते सानु का अर्दे सारे मेंबरन नू पताव नाची ते मोटर चल दीए ते एक बंदा हो थे जूटी थी मेंटि नू बंदान अदी जडी कैपसिटी है मली म्टी इण फॉपर ली हुन दी है वो सफ्ट उक ही उंदा कि जलने नी पे जा नहीं पहेंदा है वो डिरप हो के सीप हो के सिम के पानी थल्ले चला जबा पर जो थल्ले रेता आज आजाएगी या पत्थरीली जमीन पानी वहा के वोना फ्लड आएगी वोना हड आएगा ठीक है so it reduces the water holding capacity of the soil and thus increases chances of natural calamities such as floods and droughts फेकी अगर सोका पेना शुरू आजएगा यहां सोके पेनगे यहां हड आणगे हड की आणगे बच्यों क्योंकि जले मीप या थल्ली जमीन पर ठ्रीली आगई ते पानी सिम के थल्ले नहीं जा सकया सारा पानी उपर कठा होंदा गया तो पिंडावी चाह गया so this is how the floods also come and this is how the soka जड़ों ड्राउड करने है फेमिन वह आंदा है so ए मड़ा असर आगा पिंडाने उत्ते डीफॉरेस्टेशन दा और गजच चलिए cities, शहर, urban areas, शहरी इलाके उन्दे की शहरां उत्ते डीफॉरेस्टेशन दा की असर पिंडा है फिर आगया बच्च यो the forests are the green lungs ए हरे फेफडे ने and water purifiers of nature पानी नू शुद करन वाडे ठीके बच्च यो ए इलाके ने डीफॉरेस्टेशन इंक्रीजिज दी कंसेंट्रेशन अफ कार्बन डायोकसाइड ठीके एक कार्बन डायोकसाइड दी मात्रा जड़िए उन्हों वद होंदा है हवा दे विच एड्स टू एर पॉलूशन वातावरन नू दूशित भी करदा है एंड ग्लोबल वार्मिंग आलमी तपश टेंपरीचर वद्ध है इट आलसो डिस्टर्ब्स दी नेचर स्वाटर साइकल पानी दा जो चकर बने होया है मली पानी तो वाश वेपर बनना वेपर तो क्लाउड्स बनने क्लाउड्स मी पहना मी पाहडाते पहना उते बरफ जमनी बरफ दा पिगलना पिगल वेपर बना के छट देने हावा दे बिच वना क्लाउड्स बन देने ठीक है सो इफ वाटर इफ फोरेस्ट आर देर देर विल बी नो वाटर वेपर इन दी एर दू दू टांस्पिरेशन सो इट विल कॉज रिडूस रेइन फॉल फॉल फॉर ट्रीज आलसो एग्रेवेट द जड़ा मशीन ना दा वीकल दा वाना दा शोर वी वद्धा है जड़े पेड़ने बचयो आई नौइस पोलुशन नू भी कटाम देने है ठीक है आल दीस फेक्टर्स पुट टुगैदर ऐस सारे फेक्टर नो औरी कठे कर दिये दे टेका हैवी टॉल हैवी टॉल मैंने बड इसमाननी से अठे मेंटल मनसिक से अठे बडा मडा टेक है हैवी टॉल मैंने बहुत। ज्यादा कीमत प्राफ्त करदेने अर्थात बहुत ज्यादा एदा नुक्सान हों अधा है सारी गल्लां, global warming, noise pollution, air pollution, reduced rainfall, all these factors taken together, they affect the physical and mental health of city dwellers बच्चों तुसी शे सुनके हरान होगे, जड़े मांसिक रोगी ने, ओना दी प्रतीशत शैरां विच जादा है, ते पिंडां विच काटे है क्यों बच्चों, क्यों शेरां विच हर जगा सीमेंट, इटां, सडकां, लोहा, ते शीशा नजर आंदा है, पेड नजर नहीं आंदे, ते लोकी हर विले अंदर ही रंदर रंदेने, कारां दे ड्राइंग रूम, सोफे दे बैठे रंदेने, टिवी देख दे रंदेने, फिर कार्चों निकले कार्च बैठ जान दे, लोही दी कारवनी हो, यह शीशा लगा है, फिर कार्चों निकल दे, दफ्तर वी चले जान दे, उत्थे भी शीशा लोहा दे कंदा हैंगी है, ओ कदी अकाश वाल नी देख दे, कदी तारयां वाल नी देख दे, कदी चंदरमा वाल गल लगी है नहीं ते गुरु साब ने गुरुबानी चे लखे है बलहारी कुदरतवसिया तेरा अंतनाजाई लखिया प्रमात्मा जढ़ा है वो कुदरतवीच रम्या हो रहा है ते अशी उस दी अंशा गया ते जैसी कि अपने मूल तो टुट जा माँगे ते असी सेतमत की में रह साख देया है सोचन वाली गल है अगगे चलिए ओके ए पार्ट ए उन अर्थ पूरी समुची तर्टी दे उत्ते एड डी फॉरेस्टेशन दा की असर हो रहा है ते फॉरेस्टेशन मैंटेन दी बैलन्स बिविन गार्बन डायोकसाईड अगशीजन गल पेल भी हो चुक है फिर दी टी फोरेस्टेशन मींस दी खिर में ग्र्ट णावार्ष लएकॉड प्यार बैदने ती इस प्यार्ड़ क्योंक स्विर्च कर्बन अगओक स्विर्च कर् सब्सक्राइब करना तरती नो हिट करके वापस पुलाड विज जारी हैं सपेस विज जारी हैं हवा विच जड़ी कार्बन डाइकसाइड है वोज फिज फिज नो ट्रैप कर लें दिए वो पुलाड विच सपेस विच नहीं जान दिए ते हीट जड़ी किते रहा जन दिए तरती रहा जन दिए और जिटे एट्मस्फियर वो देनाल ग्लोबल वार्मिंग हो रही है ग्लोबल वार्मिंग इस रेजिंग दी सी लेवल बाई मेल्टिंग दी पोलर ग्लेशियर फिर जले टेंपरेचर वद्धा देखी होएगा वन ग्लोबल वार्मिंग इस हैपनिंग आलमी तपश वद्धी पर यह ते जड़े बच्चयों नॉर्थ पोल ते साउथ पोल ते आर्कितिक अंटार्कितिक जड़े पोलर ग्लेशियर ने बरफां दे लोदे ने लखां टना दे बहुत सारा होथे मिए अपना पाणी आगा है यह त्यार नॉम्टिंग नॉब द्गोस टेंपरेचर वद्धा पर एवरिस टेंपरेचर इस आइजिंग सो दे आर बिगिनिं समुंदर दे नेड़े पेंड आगे ने यह शैर आगे ने बंबे हो गया कलकत्ता हो गया न्यूयर्क बड़े सारे इद्दा दे आगे ने हवाइन आइलंड विच काफी सारे जड़े आइलंड ने और डुब चुके ने कोस्टल मेने समुंदर दे तट दे किनारे ते जड़े वसे होए रैन बसे रेने चाय ओ जानवरां दे ने चाय ओ मुनुखा दे ने चाय शैर ने चाय कस्बे ने चाय कोई जंगल आगे ने they are at the risk of being flooded and submerged हो सब्सक्राइब उत्हे हड़ा है तो पूरा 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 पानी देनाल टक्के जान खतम हो जान सो ए बच्चो ए बड़ा मड़ा होएगा जे इस तरह हो गया सो देट इस वाए असी जद कार बनाई है ते पेड़ भी लाई है ठीक है ना असी आलसी हो गया बड़े मैं देख्या है पिंडा में चे लोका ने कनाल अकला दी कोठी बनाई होई है ति सारे एक सेरो लेकर दूसरे ता सर्फ पत्थरी पत्थर आ गया ऐस अड़ा फुक्रा बनने मली असी दसना चानने है असी कनेड़ा तो आया मरीका तो आया सड़ को बड़ा पैसा आया गया ते असी कोई भी थान ही चड़ आजी सवजेगा पत्थरी पत्थर लाया है मिंगे मिंगे टूटियां लाई है बूटा कोई नहीं लाया पेड़ कोई नहीं लाया किनी बच्चे देखो किनी हासे आली और अजीब गरी उगा ले पे कार पत्थरी पत्थर लाया है वह के अंदा पाजी सड़को पत्ते थले डिग देना उपकठे नहीं करूंदे मलकि ऐसाड़ा हो गया है ओ पंजाबीयां दा हाल है जेडाना दे गुरू ने क्या भी किर्थ करनी चाहिए है अधीं कम करना चाहिए है ओ के अंदे सड़को ने पत फिर गर्मियां विच इनना तप जानदा है तुसी तुर नहीं सकते थन्ड विच इनना ठर जानदा है कि उत्ते तुसी खड़े भी नहीं हो सकते ऐसाड़ा हाल है इन सड़ी बुद्धी इननी के कम कर दिये देख लो और ओगे चलिए ओके पार्ट एफ दी नेक्स जनरेशन एडी फॉरेस्टेशन दा आणवाली पीडियां ते की असर पे गा एदे बारे कुछ लिखो ओ देखी बच्यो डी फॉरेस्टेशन विल डिप्राइव डिप्राइव वंदा है बच्यो विर्वा करना वो तो सखना करना मली यो कोई चीज खेच लेनी ओ तो उनू मलकी वदा हक लेलना ठीक है डी फॉरेस्टेशन विल डिप्राइव दी नेक्स जनरेशन ऑफ दी इन्वेल्यूएवल इन्वेल्यूएवल मने कीमती ग्रीन वेल्थ जड़े असी है रुख वर्दे पे यां आन वाली पीडियां नू जड़ी दी चल्दी रही दी नेक्स जनरेशन विल हेव तो बियर सेवरल सफरिंग्स आन वाली पीडियां नू बहुत सारे दुख चलने पैन गे केड़े केड़े दुख लाइक ब्लोबल वार्मिंग, फ्लोड्स हड, ड्राउट्स सोके, वाटर स्केर स्केर सिटी, पानी दी थोड एर and noise pollution, हवा दा, शोर दा, प्रदूशन, डेजर्टिफिकेशन, जनु के ने मारूथ हल बंजणा, मलकी जमीना दी जमीना मारूथ हल बंजणा गिया, and many health issues, अते बहुत सारे सेत ना जोड़े होए मसले जड़े ने, ओ सारे आन वाली पीडिया नू चलने पैन गे, फेदा इक लाइंच असी यह दा हल लिखे है, Reforestation, Deforestation दा उल्टा है गया, Reforestation, Reforestation मने जंगलानू मुड के बहाल करना, मली यह साँ खाने यही पेड़ निवड़ांगे, असी बुटे लवांगे, बुटे नू पानी दावांगे, बुटे पालांगे, ठीके, अनु के ने, Reforestation is the only option यही एक रस्ता है only option मैं यही रस्ता है to stop रोकन ले this scary possibility scary मैंने ड्राउनी एक करी ड्राउनी बच्चो global warming hard आ गए सोका पै गया पानी नहीं मिलिया हवा परदूश्यत हो गया सब कुछ मारूधल बन गए यह ड्राउनी जड़ी possibility यह scary possibility scare मैंने ड्राउना scary मैंने ड्राउनी possibility मैंने संभावना आ ड्राउनी संभावना नू रोकन दा एक को एक अहल है कि यह सी जंगला नू मुड़के बहाल करिये ते सानुसार्या नू यह दे विची योगदान पाना चाहिदा है सो प्यारे विद्यार्थियो ऐसी टोड़ी चैप्टर नूबर 7 conservation of plants and animals दी exercises दे पहले तिन question क्योंगी video लंबा होना सी एदे जवाव लंबे-लंबे सी इस करके है दो video विच करांगे सो एदे विच तिन question किते ने बाकी जड़े question ने वो सी अगले video विच करांगे सो मैं आस करदा है I hope that this video was useful to you in making the notes and understanding the solutions to these questions तो इस सारे रज के चैनल नों सब्सक्राइब करो, वीडियो जोन लाइक अते शेर करो दबके ताकि वत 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 विद्यारती जड़े ने कारवेठे, बड़े राम दिनार इन उपर सकन अते एदा लाहा ले सकन तो आड़े सारे आदा, बहुत बहुत आनवाद, रभराखा, थैंक यू वेरी मच, गॉड़ ब्लस यू ओल